हाय एवरीवन गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप जो भी थंबनेल बनाते हो गाइस वो अट्रैक्टिव कैसे हो सकता है जिस पर लोग तुरंत ही क्लिक कर दे, देखते ही चल। गाइस क्या करना है कि आपको कुछ कलर कॉम्बिनेशन का ज्ञान होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिसकी वजह से आपका थंबनेल जो है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा, जिस पर लोग देखते ही क्लिक कर दें अगर आपका चैनल नया हो तो। गाइस आपको क्या करना है कि जैसे आप ये बैकग्राउंड देख रहे हो ब्लैक कलर का, इस पर कौन सा कलर आप लगाओगे टेक्स्ट में जिससे जो कलर जो है उभर के आए, आपको दिखे, जो आई कैची दिखे, जिस पे लोग जो है देखते ही क्लिक कर दें। तो गाइस कलर कुछ ही है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। चार कलर, तीन चार कलर मैं बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसका यूज करना सीख जाते हो तो आपके चैनल पे जो है व्यू आने स्टार्ट हो जाती है, आपकी वीडियो जो है वायरल होनी स्टार्ट हो जाती है। गाइस सबसे पहला जो कलर है गाइस वाइट कलर, जो मैंने यहाँ पे टी शर्ट पहन रखा है गाइस, आप देख सकते हो कैसे ये कलर जो है उभर के आ रहा है, ऊपर की तरफ दिख रहा है ये कलर। गाइस ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। अगर आप इस कलर को यूज करते हो गाइस तो काफ़ी ज़्यादा आई कैची होता है अगर आपका बैकग्राउंड जो ब्लैक है। गाइस यहाँ पे जो दूसरा कलर है वो है येलो कलर। आप येलो कलर का यूज कर सकते हो जिससे आपका जो है थंबनेल बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है और आप काफ़ी अच्छे जो है थंबनेल बना सकते हो, एक अट्रैक्टिव थंबनेल जो आई कैची हो। गाइस यहाँ पे तीसरा जो कलर है गाइस बहुत ही अच्छा है अगर आप इसका यूज करना जान जाओ तो। गाइस वो है रेड कलर। अगर रेड कलर का आप अच्छे से यूज करते हो, उसमें स्ट्रोक लगाते हो अगर वाइट वाला, तो काफ़ी जो है बेहतरीन देखने को मिलता है और काफ़ी अच्छा जो है आपका थंबनेल उभर के आता है देखने को मिलता है, जिस पे आप देखते ही क्लिक करते हैं लोग। गाइस अगर आपका जो बैकग्राउंड अगर वाइट है, सिर्फ ये वाइट है अगर, तो आपको क्या करना है, सिर्फ ब्लैक कलर यूज करना है, उस पर आप रेड कलर यूज कर सकते हो और साथ में ब्लू कलर भी यूज कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा आई कैची देखने को मिलता है। अगर आपका बैकग्राउंड जो है गाइस ये रेड है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे वाइट कलर यूज करना। वाइट कलर काफ़ी ज़्यादा उभर के आता है, आप उस पर जो है देखते ही आप क्लिक करते हो अगर ऐसा कुछ आपके सामने आ जाए थंबनेल तो। गाइस अगर आप कुछ इस प्रकार से थंबनेल बनाते हो तो काफ़ी अट्रैक्टिव आपको थंबनेल देखने को मिलता है। लेकिन गाइस एक चीज़ और है कि अगर आप जब भी थंबनेल बनाते हो गाइस, आप उस थंबनेल में कुछ ऐसा वर्ड डालो जो लोग देखते ही क्लिक कर दें। आई कैची होने का मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ कलर में कुछ भी लिख दे रहे हो, उससे कुछ होता नहीं है, ठीक है। आप कुछ ऐसा लिखो जो मतलब देखते ही लगे कि लोगों को कि हाँ तलब उठनी चाहिए, कि हाँ इस पर क्लिक करके देखना चाहिए आखिर ये है क्या चीज़। गाइस अगर यहाँ पे अगर बात करें कुछ और कलर्स की तो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव कलर्स होती है ब्लैक कलर, वाइट कलर और उसके बाद ग्रीन, येलो और रेड, काफ़ी अट्रैक्टिव कलर होगा। आप इन सभी कलर्स को जो है नोट कर लो। और गाइस अगर आपको थंबनेल बनाना नहीं आता तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे जाकर के क्लिक करके देख सकते हो वीडियो, आपको काफ़ी अच्छा जो है थंबनेल बनाने का आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम गाइस।